हाय एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का, आपका अपना पंकज सर, आपके अपने YouTube channel Magnet Brains Competition पर, जहां पर हम आपको प्रोवाइड करते हैं 100% फ्री एजुकेशन, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ में। हमारा 40 डेज का Crash Course चल रहा है IBPS RRB PO और Clerk के लिए, जिसका आज जो है वो डे 33 है और आज हम data interpretation में बात करेंगे bar graph के ऊपर। ठीक है, तो इसके पहले पाई चार्ट, इसके पहले टेबुलर के बारे में हम बात कर चुके हैं। आज बारी है bar graph की और देखेंगे कि किस तरह से प्रीलिम्स लेवल पे जो सवाल पूछे जा सकते हैं उनको कैसे आसानी से किया जा सकता है। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं आज के इस सेशन को और पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। तो सवाल को बहुत ध्यान से, आराम से, अच्छे से पढ़ेंगे। यहाँ पर आपको एक bar graph दिखाई दे रहा है जिसमें आपको राइस, वीट और शुगर इंडिकेट किया गया है, कौन-कौन सा राइस का है, वीट का और शुगर का है। और यहाँ पर पांच रेस्टोरेंट हैं, है ना, A B C D E, और यहाँ पर आपको दिखा है अमाउंट इन केजीज। अब अमाउंट इन केजीज का क्या मतलब है वो यहाँ पर समझ लेते हैं कि study the following graph carefully and answer the question given below. Amount in KG of rice, wheat and sugar consumed by various restaurant over year. तो यहाँ पर जो अलग-अलग रेस्टोरेंट हैं वो कितना राइस, कितना वीट, कितना शुगर कंज्यूम करते हैं यानी कि यूज करते हैं, वो आपको यहाँ पर डेटा दिया गया है। ये जो वैल्यूज हैं ये इन टर्म्स ऑफ किस में है सर, केजीज में है सर। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ जो दिया गया वो क्या है, A B C D E, ये पांच रेस्टोरेंट के नाम है। ठीक है सर, अब इस पर सवाल कैसे बन सकता है, इस पर सवाल कैसे बन सकता है, है ना। तो जो लोग भी एक बार सवाल को देखना चाहते हैं एक बार अच्छे से देख लो। ठीक है, सवाल आपने एक बार देख लिया होगा, ठीक है, ग्राफ भी आपने देख लिया, ठीक है, हमें ग्राफ पे बार बार आना पड़ेगा, ठीक है ना, तो आ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब अपन देखते हैं इस पे सवाल क्या क्या पूछा जा सकता है। तो पहला सवाल जो है वो क्या है सर, वो ये है कि what is the respective ratio of the amount of rice, wheat and sugar consumed by restaurant B to the same consumed by restaurant E. यानी कि आपको रेस्टोरेंट बी और ई में तुलना करनी है, है ना। अच्छा, क्या तुलना करनी है कि भैया वो कितना अमाउंट जो है राइस का, वीट का और शुगर का कंज्यूम करते हैं। यानी कि आपको तीनों चीजों का टोटल बी के लिए, तीनों चीजों का टोटल ई के लिए निकालना पड़ेगा और उसका रेशियो लेना पड़ेगा। कर सकते हैं? हाँ सर, कर तो सकते हैं। तो करने की कोशिश करते हैं, करने की कोशिश करते हैं। तो हम यहां पर आ गए, हम यहां पर आ गए सवाल पर और हमने देखा यहां पर कि भैया आपको बी और ई में करना है, बी और ई में करना है। ठीक है सर, ठीक है सर। तो यहां पर हम इसका टोटल लिख लेंगे, यहां पर हम इसका टोटल लिख लेंगे नीचे। ठीक है सर, तो बी में हमको ये तीनों का टोटल चाहिए। हाँ सर, तीनों का टोटल चाहिए। तो मैंने कहा सर ये जो है ये कितना है सर आपका 600, ये कितना है सर 800, कितना हो गया सर 1400। ठीक है, ये कितना हो गया सर 1400, और ये कितना है सर, ये आपका है 550, क्योंकि इसके बीच में मिड पॉइंट पर ये है। तो हमने ये बोला कि ये कितना है सर आपका 550 है। तो मैंने कहा सर ये आपका 600 है, है ना, ये आपका 600 है, ये आपका 800 है, तो ये 1400 ही हो गया। इसमें पांच जोड़ देते हैं, 1950, 1950, यही हो रहा है 1950। तो हमने यहां पर लिख दिया 1950, ठीक है।
एक बार सवाल फिर से देख लेते हैं। हमें बी और ई में कंपैरिजन करना है ना, बी और ई में देखना है, तो हम यहाँ पर चलेगा भैया। तो हमने बी का देख लिया सर, बी का हमारे पास में ये 600 है, ये 800 है और ये अपना कितना है सर, 550 है। ठीक है सर, अब ई के बारे में आ जाते हैं, ये बी हो गया सर। अब ई के बारे में आ जाते हैं, ई के बारे में देखा तो ई में ये कितना है सर, ये आपका 650 है, है ना, ये 650 है, ये आपका 750 है। तो 650 और 750, 750 को 700 पे लाएंगे और 50 इसको दे देंगे तो ये भी 700 हो जाएगा, तो ये 1400 ये हो गया। और 1400 के बाद में ये कितना है सर, ये आपका 500 है, तो ये कितना हो गया सर आपका 1900। तो ये आपका कितना हो गया सर आपका 1900। ठीक है सर, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब अपन सवाल पे जाते हैं, ऑप्शन देख लेते हैं। ठीक है, ऑप्शन कैसे दिए गए, ऑप्शन कैसे दिए गए। तो ये सर इनका रेशियो निकालना था, हाँ सर बिल्कुल निकालना था। तो यहाँ पर मुझे साफ साफ दिख रहा है कि भैया ये एक एक जीरो जो कठिन काम है वो पहले कर लेते हैं। ठीक है सर, अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि भैया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होगा, हाँ सर, और फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव होगा, हाँ सर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होगा, फाइव एट ज़ा फोर्टी होगा, यानी कि थर्टी नाइन और थर्टी एट का रेशियो आ रहा है। थर्टी नाइन और थर्टी एट का रेशियो जो है वो डी ऑप्शन में मुझे दिखाई दे रहा है। किसमें दिखाई दे रहा है? डी ऑप्शन में मुझे दिखाई दे रहा है। तो बहुत ही आराम से प्यार से है ना आपको समझाया है। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। ठीक है, तो इसको यहां से पूरा रब कर देते हैं। अब यहां पर सवाल में क्या बोला है कि what is the average amount of rice, wheat and sugar consumed by all the restaurant. अरे बाप रे, मतलब तीनों का टोटल करना पड़ेगा और पांच है तो पांच से डिवाइड करना पड़ेगा, तब जाके आपको कुछ आंसर आने वाला। तो थोड़ा सा ये मेहनत वाला काम होता है ना। तो क्या बोल रहा है भैया, what is the average amount of rice, wheat and sugar, तीनों राइस वीट और शुगर तीनों चीजों का टोटल करो सबका, और उसके बाद फिर उसको जोड़ो और फिर उसको पांच से डिवाइड करो। बहुत लंबा काम है भैया, बहुत लंबा काम है, फिर भी करना तो पड़ेगा भैया, करना तो पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर देख लिया भैया, यहाँ पर टोटल देख लेते हैं, यहाँ पर टोटल देख लेते हैं। तो यहाँ पर अभी टोटल हमने शायद किया था क्या, नहीं, हमने बी का किया था। तो बी का कितना था सर, 1950, यही था क्या, यही था क्या, ऐसा कुछ किया था हमने? देख लो यहाँ पर सवाल जो था पहला वाला कि भैया ratio of the amount of rice, wheat and sugar consumed, ये हमने अभी किया है कि इनका टोटल हमने निकाला हुआ है, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा टाइम बचा लेंगे। और हमने ई के साथ कंपैरिजन किया था तो वो कितना आ रहा था सर, 1900 आ रहा था, ऐसे ही कुछ था। तो ये दो का तो अपन ने पहले निकाला हुआ है, ठीक है। अब इसका निकाल लेते हैं। तो मैंने कहा कि यार ये कितना है सर, ये आपका 750 है और ये आपका कितना है सर, ये आपका 600 600 है, तो ये 1200 और ये 1950 है ना, 1950। तो इसका भी कितना आ रहा है सर, 1950 ही आ रहा है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। सी का देख लेते हैं सर, सी में कितना हो रहा है सर, सी में यहाँ पर ये 500 है और यहाँ पर ये 550 है और यहाँ पर ये 350 है। तो 350 में ये 50 दे देंगे तो ये 400 हो जाएगा, हाँ सर 400 हो जाएगा। तो ये 400 है और ये 500 है और ये भी 500 है, यही ना। इसका 50 हमने इसको दे दिया तो ये 400 पे आ गया, तो 400, 500 और 500, ठीक है, यही हो गया। तो ये हो गया सर आपके पास में 1400।
ये हो गया सर आपके पास में चौदह सौ। ठीक है सर, डी पे आ जाते हैं। डी पे कितना है सर? सात सौ है। फिर ये कितना है? छः सौ, तेरह सौ, तेरह सौ और ये पाँच कितना हो गया सर? अट्ठारह सौ। तो ये हो गया सर आपका अट्ठारह सौ। ठीक है सर, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब इनका टोटल कर लेते हैं सर, इनका टोटल कर लेते हैं सर। तो हमने बोला सर ये पचास जो है इसको दे देते हैं, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा सर? दो हज़ार हो जाएगा। ठीक है, ये कितना हो जाएगा सर? दो हज़ार हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा सर? उन्नीस सौ हो जाएगा। तो हमने बोला सर एक है उन्नीस सौ, एक है दो हज़ार, एक है चौदह सौ, एक है अट्ठारह सौ और एक है उन्नीस सौ। मैंने इसको उन्नीस सौ बना दिया, हाँ सर, इसका पचास इसको दे दिया तो ये दो हज़ार बन गया, तो बीस लिख लिया, इसका फोर्टीन, इसका अट्ठारह, इसका उन्नीस, तो उन्नीस अट्ठारह फोर्टीन और यहाँ पर बीस और उन्नीस। ठीक है सर, तो ये कितना हो गया सर आपका थर्टी एट, थर्टी एट और ये कितना हो गया सर फिफ्टी एट, फिफ्टी एट यहाँ लिख लिया। ठीक है सर, और ये कितना होगा आठ चार बारह, ठीक है सर, और एक दो यहाँ पर कितना होगा सर तीन होगा। ठीक है सर, तो ये आपका कितना आएगा सर नब्बे आएगा। ठीक है सर, तो ये नब्बे मतलब इसके आगे दो जीरो और लगा दो और इसको पाँच से डिवाइड कर दो, तो साफ साफ दिख रहा है कि ये आपका क्या आएगा सर अट्ठारह सौ। ये कितना आएगा सर अट्ठारह सौ। मैंने क्या किया मैं आपको बता देता हूँ, टोटल करना मुश्किल काम नहीं है, कर लिया। उसके बाद मैंने इसका पचास इसको दे दिया तो ये दो हज़ार हो गया, ये उन्नीस सौ हो गया। तो उन्नीस सौ को मैंने उन्नीस लिखा, दो हज़ार को बीस लिखा, चौदह सौ को चौदह, अट्ठारह सौ को अट्ठारह, उन्नीस सौ को उन्नीस, तो मैंने इसका टोटल कर लिया। इसका टोटल जो भी आ रहा है वो नब्बे आ रहा है, नब्बे के आगे दो जीरो लगा देंगे तो नौ हज़ार हो जाएगा। उसको पाँच से डिवाइड करना है क्योंकि एवरेज निकालना, तो वो कितना आएगा सर आपका अट्ठारह सौ आएगा। ठीक है, तो इस सवाल का जो सही जवाब है, इस सवाल का जो सही जवाब है वो कितना है सर आपका अट्ठारह सौ है। तो आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो इस सवाल का सही जवाब होगा। ठीक है, कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भैया, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की चर्चा करते हैं, इस सवाल की चर्चा करते हैं। Sugar consumed by restaurant D is approximately what percentage of rice and wheat consumed by the same restaurant. अच्छा, डी रेस्टोरेंट पे जाना है, डी रेस्टोरेंट पर जाना है, ठीक है सर, परसेंटेज निकालना है, ठीक है सर, डी रेस्टोरेंट पे जाना है, शुगर जो है वो कितना प्रतिशत है वो भी अप्रोक्सीमेट वैल्यू पूछी गई है आपसे। तो शुगर जो है, शुगर जो है उसको देखना है डी वाले पे और उसको कंपेयर करना है किसके साथ, राइस और वीट के साथ, है ना, राइस और वीट के साथ। ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। आ जाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आ गए। हमने बोला सर यहाँ पर शुगर कितना है डी में, तो शुगर डी में हमारे पास कितना है भैया, शुगर डी में पाँच सौ दिख रहा है मुझे, है ना, एक बार चेक कर लेते हैं। या शुगर ये है, ये वाला, ये वाला शुगर है और ये डी है, तो शुगर कितना है सर आपका पाँच सौ है। ठीक है सर, तो ये जो है ये आपका कितना आ गया सर पाँच सौ आ गया। इसके बाद सर आपका राइस और वीट पे आ जाते हैं, उसी में जाना है हमें, है ना, उसी में जाना है। यहाँ पर डी पे आ गए, राइस और वीट मतलब ये दोनों, है ना, राइस और वीट ये दोनों। तो यहाँ पर ये कितना है सर, ये आपका 600 है, ये आपका 700 है, तो 600 और 700 कितना हो गया सर आपका 1300 हो गया। ठीक है सर, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 1300।
इंटू कितना करेंगे सर, हंड्रेड करेंगे। इसको हमें सॉल्व करना है, इसको हमें क्या करना है सर, सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन पे आ जाएं, थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है, देख लेते हैं ऑप्शन को एक बार, ठीक है ना। ये आपके पास आ गया। अब यहाँ पर क्या हो रहा है सर, ये 500 अपॉन 1300 इंटू हंड्रेड, ये हमें करना है, ठीक है सर। कैसे होगा, कैसे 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 होगा, तो मैंने कहा देखो ऐसा है ना, आप आ, सिंपल है, आप यहाँ से दो ज़ीरो तो कैंसिल कर ही दो, ठीक है। तो ये हो जाएगा सर आपका 500 अपॉन तेरह। अच्छा तेरह इंटू चार करेंगे तो कितना होगा, तेरह इंटू चार करेंगे तो कितना होगा, फिफ्टी टू, तो, तो ऊपर चलेगा, यानी कि तेरह इंटू तीन ही करना है, तो तेरह इंटू तीन ही करना है, तो ये तो आपका चला गया, ये भी आपका चला गया, ये भी आपका चला गया, तो आपके पास में ये बत्तीस और अड़तीस बच गया, ये बच गया, ठीक है सर। अच्छा अप्रोक्सीमेट आंसर बताना है, तो ये तेरह इंटू तीन कितना होता है, थर्टी नाइन होता है, थर्टी नाइन यहाँ से चला जाएगा पचास में से, कितना बचेगा सर, ग्यारह, तो ये एक सौ दस बचेगा, तो एक सौ दस को अपने को तेरह से डिवाइड करना है। अब तेरह इंटू आठ करेंगे तो अस्सी और चौबीस होगा, यानी कि एक सौ चार होगा, एक सौ चार इसके आसपास है, कम है, हाँ चलेगा, यानी कि ये थर्टी एट होगा। अब थर्टी एट पॉइंट समथिंग आने वाला है इसका आंसर, ठीक है ना। तो इस तरह से अप्रोच करना है, इस तरह से अप्रोच करना है। तो पहले भैया क्या क्या नहीं हो सकता वो हट गया, ठीक है ना। अब क्या क्या हो सकता है वो रख लिया, उसमें भी आपने देख लिया भैया फर्स्ट डिजिट तो तीन है, बट सेकंड डिजिट क्या होगा, आठ होगा कि दो होगा, क्योंकि अप्रोक्सीमेट आंसर बताना है, यानी कि पॉइंट में कुछ आएगा, थर्टी एट पॉइंट समथिंग या थर्टी टू पॉइंट समथिंग आएगा। अब वो आठ है या दो है वो देख लो। तो मैंने देख लिया भैया, है ना, कि तीन से मैंने किया तो ये थर्टी नाइन चला गया, तो बचा ग्यारह, ग्यारह तो एक सौ दस, एक सौ दस तो यहाँ पर आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ चार चला जाएगा, इस तरह से चलेगा ये, तो ये थर्टी एट पॉइंट समथिंग आएगा। तो इसका जो आंसर है वो कितना है सर, आपका सी ऑप्शन है, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं, और ये रहा आपके पास में नेक्स्ट सवाल। आपसे क्या बोल रहा है कि rice consumed by restaurant C is approximately what percentage of the rice consumed by all the restaurant together. अच्छा, तो मतलब रेस्टोरेंट सी द्वारा जो राइस कंज्यूम किया जा रहा है वो लगभग कितना प्रतिशत है सभी रेस्टोरेंट आ, सभी रेस्टोरेंट जो भी राइस यूज कर रहे हैं। अच्छा, हम्म, ठीक है, और इसमें भी अप्रोक्सीमेट आंसर ही बताना है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम ये कर सकते हैं कि भैया राइस पे कंसंट्रेट करो, किस पे, सी वाले पे, और यहाँ पर फिर क्या करना है, राइस ही करना है, किस पे भैया, ऑल इंटू यहाँ पर क्या करना है सर, हंड्रेड करना है, ठीक है ना। तो rice consume by restaurant C is approximately what percentage of the rice consume by all the restaurant together. ठीक है सर, कैसे करेंगे ध्यान से देखो, यहाँ पर आ गया। इसको थोड़ा सा नीचे लिख लें, इसको नीचे लिख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पर हमारा क्या आ गया सर, यहाँ पर आ गया सर हमारा राइस सी और यहाँ पर राइस ऑल, और इंटू हंड्रेड कर देंगे। अब यहाँ पर राइस सी कितना कर रहा है, सी पे चले गए, सी पे राइस कितना भैया, सी पे राइस हमारा है ब्लैक वाला, तो ये हो गया सर आपका 500, ठीक है। ये कितना हो गया सर 500, तो ये 500 आ गया, ठीक है। एक बार देख लें, सी पे राइस यही है ना, सी पे राइस 500, ठीक है सर। अब राइस ऑल देख लेते हैं, राइस ऑल देख लेते हैं। तो राइस ऑल में, राइस ऑल में क्या होगा सर, यहाँ पर आपका राइस कितना है सर 750, ठीक है सर। इसके बाद यहाँ पर कितना है सर आपका 600, तो 50 आप यहाँ पर ले लो, तो ये कितना मान लो 700, 700 और 600 कितना हो गया सर आपका 1300, 1300 और ये 500 कितना हो गया सर आपका 1800, 1800 और यहाँ पर कितना हो जाएगा सर ये 1800 और ये 2500, 2500 और यहाँ पर कितना हो जाएगा सर 2500 और ये आपका 50 इधर दे दो, इसको 600 मान लो, तो 3100, 3100 और ये 100 3200 हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा सर 3200 हो जाएगा। अब आप में से किसी बच्चे को डाउट तो नहीं आया? डाउट तो नहीं आया? क्या डाउट आना कि सर ये सी पे क्यों ले लिया आपने, क्योंकि उसने ऑल बोला है, ऑल बोला है, ऐसा नहीं बोला है उसने कि भैया सी और बाकी रिमेनिंग, ऐसा नहीं बोला उसने, सी एंड ऑल के साथ, तो ऑल में सी भी आ जाएगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है सर, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हम यहाँ पर आते हैं सर, यहाँ पर आते हैं और यहाँ से ये दो जीरो कैंसिल करते हैं, तो यहाँ पर कितना होगा सर, ये 500 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा सर 32 हो जाएगा, ठीक है सर। अब ऑप्शन देख लेते हैं क्योंकि अप्रॉक्सीमेट आंसर हमें बताना है, ठीक है, तो हम एक बार थोड़ा सा ऑप्शन की तरफ भी ध्यान दे देंगे, ठीक है सर। ये जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पर हैं उसको हटाते हैं यहाँ से, ये ख़त्म। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, ध्यान से देखो, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, ध्यान से देखो। 500 अपॉन थर्टी टू, तो थर्टी टू इंटू थ्री करेंगे क्या, थ्री करेंगे क्या, नहीं सर वन करेंगे, ठीक है सर वन करेंगे, तो सब तो वन से दिया, यानी कि टू वाला तो गया अपने हाथ से, ठीक है सर। अब थर्टी टू गया तो यहाँ पर कितना बचेगा, 180 बचेगा, 180 जो बचेगा है ना, क्योंकि यहाँ पर 18 बचेगा तो 180 हो गया, 180 30 होता तो छः बार में जाता, 32 है तो 32 में अगर आप 5 मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा सर, ये 160 होगा, है ना, 180 और 160 हो रहा है, ठीक है ना। 6 तो मल्टीप्लाई कर नहीं सकते, 5 ही करोगे, यानी कि यहाँ पर 5 आएगा, ठीक है सर। यहाँ पर ये 15 पॉइंट समथिंग आएगा, तो 15 पॉइंट समथिंग आएगा तो ये नहीं हो सकता, ठीक है ना, ये भी नहीं हो सकता। 15 पॉइंट समथिंग को अप्रोक्सीमेट रखेंगे तो कितना आएगा सर आपका 16 आएगा, ठीक है ना, क्योंकि अप्रोक्सीमेट आंसर बोला है, ठीक है। जिनको नहीं समझ में आया वो यहाँ पर देखो कि ये 500 लिखा हुआ है, यहाँ पर ये 32 है। अब भाई एक चीज़ देखो बेटा यहाँ पर कि 32 इंटू आपने 15 किया, तो थर्टी टू इंटू पंद्रह करोगे तो थर्टी टू में उसका आधा जोड़ दो कितना हो गया सोलह, फोर्टी एट, चार सौ अस्सी, तो चार सौ अस्सी तो पहुंच गए, तो आपके पास कितना बचेगा सर, बीस बचेगा, ठीक है सर। अब इसको आप क्या लिख सकते हो सर, फिफ्टीन, यहाँ पर ये कितना हो जाएगा सर, फोर फाइव ज़ा और फोर एट ज़ा, तो ये फाइव बाई एट हो गया, फाइव बाई एट हो गया। तो फाइव बाई एट कितना होता है सर, फाइव बाई एट कितना होता है, अगर आप परसेंटेज में सोचो, अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि वन बाई एट जो होता है वो साढ़े बारह परसेंट होता है, ठीक है ना। तो फाइव बाई एट जो होगा वो कितना होगा सर, इसका पाँच गुना हो जाएगा, तो वो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि इन टर्म्स ऑफ अगर इसका डेसिमल के फॉर्म में लिखूंगा तो ये पॉइंट सिक्स टू फाइव हो जाएगा, पॉइंट सिक्स टू फाइव हो जाएगा, यानी कि ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स टू फाइव है, तो पॉइंट फाइव से ऊपर चला गया, ऊपर चला गया तो ऊपर वाली वैल्यू, अगर नीचे होता तो नीचे वाली वैल्यू। तो यहाँ पर फिफ्टीन पॉइंट सिक्स टू फाइव है, तो ऊपर जाएंगे तो कितना मिलेगा सर हमें, सोलह मिलेगा। तो इसका जो आंसर होगा अप्रॉक्सीमेट आंसर वो सोलह होगा, है ना, ना कि अट्ठारह हो जाएगा, वो बहुत ऊपर नहीं चला जाएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो कितना सर, सोलह है, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पर, कोई परेशानी, बिल्कुल सॉल्व करके बता दिया मैंने आपको, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें क्या बोला जा रहा है कि what is the difference between the average amount of wheat and the average amount of sugar consumed by all the restaurant together. अच्छा, तो मतलब what is the difference between the average amount of wheat and average amount of sugar consumed by all the restaurant. तो हमें यहां पर क्या करना है सर, हमें वीट ऑल और शुगर ऑल करना पड़ेगा, एवरेज निकालना है तो हमें इसको पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा और इसका फिर हमें क्या लेना है सर, डिफरेंस लेना है। हमें इसका क्या लेना है सर, डिफरेंस लेना है। अब मैंने डिफरेंस का जो साइन है वो ऐसा क्यों बनाया है, क्योंकि यहाँ पर इन दोनों में से जो भी बड़ा होगा उसमें से बड़े में से छोटे को माइनस कर देंगे, ठीक है ना। अभी मुझे पता नहीं कि इनमें से बड़ा और छोटा कौन सा है, ठीक है। तो वीट का टोटल निकालो, है ना, शुगर का टोटल निकालो और उसका फिर एवरेज निकाल दो और उसके बाद उसका डिफरेंस निकाल दो, है ना। Average amount of sugar consume by all the restaurant together, average amount of wheat, ठीक है। तो वीट और शुगर पे आ जाते हैं भैया, आ गए भैया, बहुत ही आराम से बता रहा हूं मैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पर वीट पे आ जाते हैं। वीट कौन सा भैया, वाइट वाला। तो वीट वाइट वाला है, वीट वाइट वाला है, तो ये हो गया सर आपका 600, ये हो गया सर आपका 1400, ये 1900, ठीक है, और ये कितना हो गया सर 1900, और ये हो गया सर आपका 2500, 2500, और यहाँ पर अपन ने इसको साथ ले लिया तो 2500, और ये कितना हो जाएगा सर आपका 3200, और ये 3300। तो यहाँ पर ये कितना आ जाएगा सर 3300, 3300 अपॉन फाइव, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, शुगर की, है ना, हम किसकी बात कर रहे हैं, शुगर की। तो शुगर पे आते हैं भैया, शुगर पे क्या है भैया, शुगर कौन सा भैया, ये वाला है। तो इसमें शुगर कितना है सर, 600, इसमें कितना है सर 500, तो ये आपने ले लिया, तो ये कितना हो गया सर आपका 1100, साढ़े पाँच सौ तो 50 मैंने वहाँ ले लिया, तो ये 600 है और ये अपने 500 ले लिया तो 1100 हो गया, 1100 और इसको मैंने 300 ले लिया तो इसका 50 यहाँ पर आ गया, तो कितना हो गया 1400 है ना, 1400, 1400 और ये कितना हो गया सर 1900, 1900 और ये अपन ने 5 जोड़ दिया तो ये हो गया सर 2400, 2400 और ये कितना हो गया सर आपका 2500, तो ये हो जाएगा आपके पास में 2500 अपॉन कितना 5। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो मैंने कहा इनका डिफरेंस ही निकालना है ना आप, हाँ सर निकालना तो है, तो आप क्या करो इसमें से इसको पहले माइनस कर दो, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में 800, हाँ सर 800 अपॉन पाँच हो जाएगा, हाँ सर 800 अपॉन पाँच हो जाएगा। तो ये तो साफ साफ दिख रहा है 160, साफ साफ दिख रहा है 160, तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा सर 160 आएगा। हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा सर 108 आएगा। मैंने वीट का टोटल निकाल लिया, शुगर का टोटल निकाल लिया, उसको 5 से डिवाइड करके फिर डिफरेंस निकालना था, तो मैंने बेस देखा सेम ही है तो पहले ऊपर वाले का डिफरेंस निकाल लिया, तो इनके बीच में जो डिफरेंस है वो 800 का, 800 अपन 5 करेंगे तो कितना आएगा 160 आएगा। तो हमने ऑप्शन पे जाके देखा तो ऑप्शन कौन सा है भैया हमारा, ऑप्शन हमारा 160 ही रहा, तो बी ऑप्शन हमारा सही जवाब, बी ऑप्शन हमारा सही जवाब। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत है तो बताइए, ठीक है आगे बढ़ सकते। ठीक है, तो ये हमारा एक डीआई सेट खत्म हो गया bar graph के ऊपर। अब हम दूसरे पर आते हैं, अब हम दूसरे पर आते हैं। अब यहाँ पर जो इंडिकेट किया है वो फीमेल और मेल्स के लिए किया है, कौन सा वाला फीमेल का है कौन सा वाला मेल का है वो ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा। नीचे क्या है आपके पास में A B C D E पांच ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पर number of people, number of persons आपको बताए गए हैं कि किस ऑर्गेनाइजेशन में कितने लोग हैं। अब उसमें से मेल कितने फीमेल कितने वो आपको bar graph के थ्रू दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर पढ़ते हैं कि study the following graph carefully to answer the question that follow, number of female and male working in five different organisation. ठीक है, तो वही चीज़ है, है ना, पांच अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें कितने मेल कितने फीमेल काम करते हैं उनका नंबर आपको यहाँ पर इंडिकेट किया गया है। अब हमें यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर हमसे सवाल क्या-क्या पूछा जा सकता है, क्या-क्या बनाया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल पर आते हैं। तो ये सवाल में क्या बोला गया भैया, the number of males in the organisation D forms what percentage of total number of employees from that organisation, round off to two digit after decimal. ठीक है सर, आफ्टर डेसिमल, ठीक है सर। तो आपसे बोल रहा है भैया कि ऑर्गेनाइजेशन डी पे जाना है अपने को, उसमें नंबर ऑफ मेल देखना है आ, और उसमें ये पूछा जा रहा है कि आ, कितना परसेंटेज वो फॉर्म कर रहा है टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय उसी ऑर्गेनाइजेशन के। ठीक है सर, तो हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर डी का ऑल देखना है, हाँ सर डी का ऑल देखना है, और यहाँ पर डी का मेल है। ठीक है सर, डी का मेल है, कोई दिक्कत नहीं, कर लेते हैं, कर लेते हैं। तो यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर हमने देखा कि सर डी, डी ये रहा, डी में मेल कौन सा भी है, काला वाला है ना, डी में कौन सा है, काला वाला, तो ये आपका 3000 और 3500 के बीच में है, यानी कि इनके बीच में जो गैप है वो 500 का है। तो ये जो बीच वाला पॉइंट होगा वो कितना होगा सर, 250 वाला पॉइंट होगा, यानी कि ये जो होगा ये आपका होगा थ्री टू फाइव ज़ीरो। तो इसमें डी में जो मेल है वो थ्री टू फाइव ज़ीरो, तो यहाँ पर हमने लिख दिया आपका थ्री टू फाइव ज़ीरो इंटू यहाँ पर हंड्रेड लिख दिया। अब डी ऑल देख लेते हैं, डी में पूरे कितने लोग हैं सर आपका, तो यहाँ पर ये ढाई सौ इधर कम कर दो, ढाई सौ इधर कम कर दो, ढाई सौ ढाई सौ पाँच सौ हो गया, तो ये हो जाएगा ढाई हज़ार और ये हो जाएगा तीन हज़ार, है ना भाई। मैंने इसको क्या ले लिया, इसको ले लिया मैंने कितना, ढाई हज़ार, ठीक है ना। तो इसका ढाई सौ इधर ले लिया मैंने, इसका ढाई सौ मैंने इधर ले लिया, और इसका कितना है सर, इसका मेरे पास में इसको तीन हज़ार ले लेते हैं, इसका ढाई सौ इधर ले लिया, ठीक है सर, तो इसका तीन हज़ार ले लिया, तो ये कितना हो गया सर आपके पास में पाँच हज़ार पाँच सौ, और इसमें ये जोड़ देंगे पाँच सौ, तो ये कितना हो जाएगा सर, छः हज़ार हो जाएगा, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो यहाँ पर ये आ गया छः हज़ार, ठीक है सर। अब ऑप्शन पे देख लेते हैं, ठीक है, ऑप्शन पे देख लेते हैं। तो हमें ये चीज़ तो मालूम है, इसको इधर देखें, यहाँ पर ये चीज़ तो मालूम है हमें कि ये दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो चला जाएगा, ये अपना चला जाएगा, तो अपने पास आएगा तीन सौ पच्चीस अपॉन छः, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी हो गया, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी हो गया। अच्छा सर थर्टी हो गया तो बचा कितना, ट्वेंटी फाइव, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर हो गया, और बचा कितना वन बाय सिक्स, है ना, one by six, fifty four one by six. अब फिफ्टी फोर वन बाय सिक्स का मतलब क्या होता है sir, fifty four point one six six होता है, है ना, वन सिक्स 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 ऐसा चलता रहेगा। तो इसको अपन ने लिख दिया fifty four point one seven, fifty four point one seven, ठीक है, फिफ्टी फोर पॉइंट वन सेवन। तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा sir, fifty four point one seven, ठीक है, कोई दिक्कत। हमको डी में जो मेल हैं और डी में जो टोटल लोग हैं उनके बीच में हमें परसेंटेज बताना था, हमने इस तरह से पहले टोटल निकाल लिया और कर दिया। 54.17 इसका आंसर आ रहा है। तो आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन देखते हैं। ये मेरा पहला ऑप्शन जो है ये सही बैठ रहा है, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी, आसान सा सवाल था तो इसमें अब और ज़्यादा समय देने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं और इस सवाल पर आते हैं। What is the respective ratio of the number of female to the number of male from organization A? तो ऑर्गेनाइजेशन ए में हमें जाना है और उसमें क्या बोल रहा है, ratio of number of female to the number of male, तो यानी कि पहले फीमेल और बाद में मेल, इसका रेशियो बताना है, ठीक है। तो बड़ा आसान सवाल हो गया। तो यहाँ पर देखते हैं, ए ये रहा, ए ये रहा, इसमें फीमेल को देखना है पहले, तो फीमेल वाली ये है, तो ये पंद्रह सौ है और ये आपका कितना है one five one seven five zero, ये पंद्रह सौ है और ये यहाँ पर क्या है, ये पाँच सौ का अंतर है, तो ये ढाई सौ हो गया, तो ये साढ़े सत्रह सौ हो गया, ठीक है, साढ़े सत्रह सौ हो गया, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हम गए और हमने यहाँ पर ऑप्शंस देखे, इसको यहाँ से हटाते हैं, तो हमने बोला इसका हमें क्या बताना है सर, रेशियो बताना है। तो हमने बोला सर यहाँ से ना एक एक जीरो तो कम ही कर दो, ठीक है सर। पाँच से काटेंगे तो ये तीस बार में जाएगा, हाँ सर। पाँच से काटेंगे तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव सिक्स ज़ा और फाइव सेवन ज़ा, यानी कि six is to seven, six is to seven, यानी कि ये है हमारा रेशियो, ठीक है। यहाँ पर सेवन इज टू सिक्स भी दिया है, गलती हो सकती है, इसलिए यहाँ पर सिक्स इज टू सेवन हमारा सही होगा, क्योंकि उसने बोला क्या है, number of female to number of male, ठीक है ना। तो आंसर क्या होगा सर इसका, सिक्स इज टू सेवन होगा। बहुत ही आसान सवाल है, मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत आपको होनी नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस पे आते हैं, इस पे आते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। अब आपके पास में सवाल क्या हो गया सर कि number of females form from organisation E forms approximately what percentage of the total number of employees from that organization, ठीक है। तो number of female from organization E, तो मतलब ई में जाना है और उसमें जो फीमेल्स हैं वो देखना है, उसमें जो फीमेल्स हैं वो देखना है, और बोल रहा है कि approximately what percentage of the total number of employees, है ना, तो यानी कि ई में टोटल के साथ में इसका कंपैरिजन करना है, ठीक है, टोटल के साथ में इसका कंपैरिजन करना है। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, ठीक है सर। तो आते हैं यहाँ पर, आते हैं यहाँ पर, तो ई गए, ई में फीमेल कितनी भैया, फीमेल कौन सी वाली, ये वाली है, तो फीमेल कितनी है मेरे पास में, ये आ गया सर आपका ढाई हज़ार और ढाई सौ, यानी कि सत्ताईस पचास, तो ये हो जाएगा सर सत्ताईस पचास। ई में टोटल कितना होगा सर आपका, ई में टोटल कितना होगा, तो यहाँ पर इसमें से अपन ने ढाई सौ कम कर दिया, तो ये हो जाएगा सर आपका कितना, ढाई ढाई पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार और ढाई सौ जोड़ दिया, फाइव टू फाइव ज़ीरो, ठीक है, फाइव टू फाइव ज़ीरो, ठीक है सर। ये हो गया sir five two five zero into कितना हो गया सर आपका, हंड्रेड हो गया, ठीक है सर। कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, समझ में आ रहा होगा, ठीक है सर। अब यहाँ से ये जो कठिन काम है ये कंप्लीट कर लिया पहले, तो यहाँ पर कैंसिल करने वाले हैं अपन, तो कैंसिल करेंगे तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव है ना, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये हो गया। यहाँ पर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, फाइव वन ज़ा फाइव हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा सर आपका one zero five into hundred. पाँच से जाएगा कितनी बार, ग्यारह, पाँच से जाएगा सर कितनी बार, इक्कीस, तो ये हो जाएगा सर आपका ग्यारह सौ अपॉन इक्कीस, ग्यारह सौ अपॉन इक्कीस। इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है। तो एक बार अपन गए ऑप्शन पर, एक बार गए अपन ऑप्शन पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन पे अगर हम जाते हैं तो इक्कीस इंटू छः तो नहीं कर पाएंगे, है ना, इक्कीस इंटू छः तो नहीं कर पाएंगे, क्यों, क्योंकि एक सौ छब्बीस हो जाएगा, एक सौ छब्बीस हो गया तो एक सौ दस है ना शुरुआत में, तो ये वाला ऑप्शन तो हमारे चले गए, ठीक है सर। अब इक्कीस इंटू पाँच करेंगे तो एक सौ पाँच तो होगा, है ना, इक्कीस इंटू पाँच करेंगे तो एक सौ पाँच तो होगा, हाँ सर। अब बचा कितना सर, बचा कितना सर, पचास, तो इक्कीस से कितनी बार में जाएगा, दो बार में जाएगा, हाँ सर, तो फिफ्टी टू हो गया, तो फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग ही होगा, है ना, फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग ही होगा, तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ये हमारा आंसर होगा। तो हम इस तरह से इस पर पहुंचेंगे। तो ये हमारे इस सवाल का सही जवाब, इसको एक बार देखो अच्छे से।
चलिए भाई नेक्स्ट पे आते हैं, इसको यहाँ से क्लियर करते हैं। अब हमारे पास में सवाल ये आ गया, what is the total number of female from all the organisation together, यानी कि सारे ऑर्गेनाइजेशन में जितनी भी महिलाएं हैं उनका टोटल बताइए आप। ठीक है सर, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। फीमेल कौन सी वाली, ये वाली लाइन वाली है ना, ठीक है सर। तो यहाँ पर कितनी है सर, यहाँ पर हमारे पास में ये पंद्रह सौ हो गई, ठीक है सर। इसको अपन ने क्या मान लिया सर, दो हज़ार मान लिया, ठीक है, तो पंद्रह सौ और ये दो हज़ार लिख लिया, ठीक है। अच्छा यहाँ पर कितना कम कर दिया मैंने, फिर ढाई सौ कम कर दिया, तो ढाई सौ मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है सर। फिर यहाँ पर कितना है सर, यहाँ पर आपके पास में ढाई हज़ार है, यहाँ पर ये आपके पास में ढाई हज़ार है। यहाँ पर कितना है सर, यहाँ पर हमने आ, ये आपका इसको ढाई सौ दे दो, ये ढाई सौ इसको दे दो, तो ये तीन हज़ार पे पहुँच जाएंगे। हाँ सर तीन हज़ार पे पहुँच जाएंगे, बहुत ही शानदार, ठीक है सर। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कितना है सर, ये अपना पच्चीस सौ और ये ढाई सौ, तो ये नहीं कि ये सत्ताईस पचास, सत्ताईस पचास, ठीक है ना, ये चीज़ हो गई। हाँ सर ये हो गई। अब इसको जोड़ लेते हैं सर, इसको जोड़ लेते हैं, तो मैंने कहा सर ये अपना चार हज़ार हो गया, हाँ सर, तो ये चार हज़ार हो गया, और ये कितना हो गया सर, सात हज़ार हो गया, और ये कितना हो गया सर, नौ हज़ार हो गया, नौ हज़ार और ये दो ग्यारह, तो ग्यारह सात सौ पचास, ग्यारह सात सौ पचास, ये होना चाहिए, है ना, ये होना चाहिए। तो देख लेते हैं ऑप्शन में ऐसा कुछ है कि नहीं है। ग्यारह सात सौ पचास ये रहा भैया, तो यानी कि बी ऑप्शन हमारा सही होगा, है ना। बहुत ही सिंपल सवाल था, देखना था कितने कितनी महिलाएं हैं, उसका टोटल करना था, आराम से कर लोगे, तो इसमें टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इस सवाल पे आते हैं। What is the total number of employees working in organisation C and B together. Number of employees, total number of employees पूछ रहा है, है ना। तो बी और सी में देखना है, बी और सी में देखना है, तो बी और सी का टोटल बताना है, ठीक है ना, मेल फीमेल दोनों चीज़ें देखनी पड़ेंगी आपको। तो क्या करेंगे भैया, क्या करेंगे यहाँ पर देखो, तो बी और सी पे आ गए, बी ये रहा, सी ये रहा, और यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ से ढाई सौ कम कर दिया, ठीक है, यहाँ से हमने ढाई सौ कम कर दिया, तो ये कितना हो जाएगा सर, दो दो चार हज़ार, तो चार हज़ार दो सौ पचास, है ना, सॉरी चार हज़ार दो सौ पचास, तो चार हज़ार दो सौ पचास यहाँ पर टोटल आ गया। और यहाँ पर कितना आ रहा है सर, यहाँ पर ढाई ढाई पाँच हज़ार हो गया, ठीक है सर, ये तो आसान हो गया। तो ये हो गया सर नाइन टू फाइव ज़ीरो, कितना हो गया sir, nine two five zero. Option पे आ जाते हैं, नाइन टू फाइव ज़ीरो, तो नाइन टू फाइव ज़ीरो तो मुझे कहीं नहीं दिखाई दे रहा, नाइन टू फाइव ज़ीरो मुझे कहीं नहीं दिखाई दे रहा, तो इसके हिसाब से मेरा नन ऑफ these answer होगा, है ना। घबराना नहीं, कभी कभी ऐसा होता है कि आपका आंसर यहाँ नहीं दिख रहा, आपको लगता है नहीं यार मेरा आंसर ना शायद ये होगा, आपने गलती कर दी होगी, फिर से चेक करता हूँ, उसमें टाइम वेस्ट होता है। नन ऑफ these दिया है, नन ऑफ these ही आपका आंसर है, आप इतनी गलती थोड़ी ना करोगे टोटल में, ठीक है, ठीक है सर, समझ में आ गया, समझ में आ गया। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट डी आई देखते हैं। ये चीज़ यहाँ से क्लियर हो गई सर।
अब बात करते हैं सर इसकी, अब बात करते हैं सर इसकी। ये क्या बोल रहा है सर, यहाँ पर आपके ट्रक्स हैं A B C D E, पांच ट्रक्स हैं, यहाँ पर कितना डिस्टेंस इन किलोमीटर उन्होंने ट्रैवल किया है। तो यहाँ पर आपका डिस्टेंस है इन किलोमीटर और यहाँ पर ट्रक्स के नाम लिखे हुए हैं ए बी सी डी ई। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, study the following graph carefully to answer the question that follows. Distance in kilometre travelled by five different trucks in a day. In a day यानी कि एक ही दिन की बात हो रही है, सेम डे की बात हो रही है, एक ही दिन इन सभी पांचों ट्रकों ने कितना कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है ये आपसे पूछा, ये ये आपको दिया गया है, ठीक है, ठीक है सर। तो यहाँ पर हमें समझना पड़ेगा कि 550 और 600 यानी कि यहाँ पर 50 का गैप है तो ये 25-25 होगा, है ना, ये 25-25 होगा, ठीक है सर, 25-25 का गैप है, याद रखना, गलती होती कभी कभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल देखते हैं, सवाल देखते हैं। सवाल में आपसे क्या बोला है कि what is the respective ratio of the distance travelled by truck A to distance travelled by truck D. तो ट्रक ए और ट्रक डी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है उसका रेशियो पूछ रहा है, उसका रेशियो पूछ रहा है। तो कैसे करेंगे सर यहाँ पर, तो ट्रक ए और ट्रक डी, यहाँ पर इसको थोड़ा सा नीचे लिख लेते हैं अपन, तो हमें याद रहेगा, आगे भी इसी पोजीशन पे लिखना पड़ेगा हमें। तो ट्रक ए ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया भैया, ट्रक ए ने 475 ट्रेवल किया, 475, ठीक है सर। ट्रक डी ने कितना किया सर, ट्रक डी ने आपका किया है सर 425, कितना किया भैया, 425, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। ऑप्शंस पे आ जाते हैं, ऑप्शंस पे आ जाते हैं, ठीक है सर। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ भैया, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर अगर मैं पाँच से काटूंगा तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, हाँ सर, और ये फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है सर। यहाँ पर फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ठीक है सर। पाँच से जाएगा ये उन्नीस बार, पाँच से ये जाएगा सत्रह बार, ठीक है सर। तो उन्नीस और सत्रह, उन्नीस और सत्रह ये रहा आपके पास, तो ये सी ऑप्शन आ गया, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए, तो मेरे ख्याल से इससे आसान तो जीवन में कुछ हो नहीं सकता। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब इसको यहाँ से मिटाते हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है, total distance travelled by truck A B and C together is how much percent more than distance travelled by truck D and E together. अच्छा, यानी कि truck A B C, truck A B C और ट्रक डी और ई, ठीक है ना, ट्रक डी और ई, ट्रक डी और ई, आपको क्या बताना है, distance travelled by truck A B C together is how much percent more, how much percent more, percentage में आपको ये वैल्यू बतानी है, ठीक है ना, परसेंटेज में आपको ये वैल्यू बतानी है। तो मुझे इसको फिर से नीचे की तरफ लिखना पड़ेगा, तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे करके लिख देता हूँ ए बी सी और यहाँ पर डी ई, और ये जो आपको बताना है वो परसेंटेज चेंज बताना है, परसेंटेज चेंज बताना है, ठीक है, ठीक है सर। तो आ जाते हैं, आ जाते हैं। ए बी सी का टोटल कितना हो रहा है सर, ए बी सी का टोटल हो रहा है सर यहाँ पर आपका 475 है, यहाँ पर 475 है, है ना, 475 है। और बी का कितना है सर, बी का आपका 350 है, ठीक है सर। और सी का कितना है सर, सी का आपके पास में 550 है, कितना है सर, 550। तो ये पाँच और तीन आठ, ये नौ हो गया, नौ और चार तेरह हो गया, तेरह सौ पचहत्तर हो गया। तो तेरह सौ पचहत्तर यहाँ पर लिख लिया अपन ने, तेरह सौ पचहत्तर यहाँ पर लिख लिया। डी और ई देख लेते हैं, डी और ई पे कितना है सर आपका 425 है डी पर, ई पे कितना है सर आपके पास में 525 है, है ना, 425 और 525, तो ये पाँच और चार नौ, नौ सौ पचास। तो यहाँ पर ये कितना हो गया सर, 950 हो गया, 950 हो गया। तो 50 में 25 जोड़ेंगे और 9 में 400 जोड़ेंगे तो 425। तो यहाँ पर जो डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा है सर, 425 का आ रहा है। तो 425 अपॉन 950 इंटू कितना करेंगे सर, 100 कर देंगे, ठीक है। कोई दिक्कत मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर होनी नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो इस चीज़ को मैं यहीं पर लिख दूँ क्या, यहीं पर लिख दूँ, 425 अपॉन 950 इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पर अपन आ जाते हैं कहाँ पर सर, ऑप्शंस पर, ऑप्शंस पर आ जाते हैं। अब ऑप्शंस जो हैं उसमें कहीं भी अप्रॉक्सीमेट शब्द इस्तेमाल नहीं किया है, हाँ सर, और सारे जो वैल्यूज़ हैं वो डेसिमल में दी गई हैं, ठीक है सर। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखो, ठीक है। यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखो। तो पहली बात तो ये हो गई सर कि यहाँ पर ये एक एक ज़ीरो जो है वो तो हम कैंसिल कर ही सकते हैं, यहाँ पर हम एक एक ज़ीरो जो है वो कैंसिल कर ही सकते हैं, हाँ सर। अच्छा, फाइव से काटेंगे तो फाइव एट ज़ा फोर्टी हो जाएगा, हाँ सर, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, हाँ सर। फाइव से काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, ये आपका फाइव वन ज़ा फाइव हो जाएगा, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव इंटू टेन करना है आपको। अभी टेन को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ। नाइनटीन से अगर एट्टी फाइव को कैंसिल करना है तो नाइनटीन इंटू क्या करें, फोर कर दें, चालीस और छत्तीस सेवेंटी सिक्स होगा, हाँ फोर तो, तो जा सकते हैं अपन। फाइव कर सकते हैं क्या, फाइव कर सकते हैं क्या, मैंने कहा पचास और पैंतालीस तो ये तो नाइन्टी फाइव हो जाएगा, ऊपर चले गए, पाँच नहीं कर सकते, पाँच नहीं कर सकते, ठीक है सर, यानी कि हम चार तो कर सकते थे। तो यहाँ पर हमने देखा कि ये चार से किया तो ये चालीस और छत्तीस कितना हो गया, सेवेंटी सिक्स हो गया। सेवेंटी सिक्स में नौ जोड़ेंगे यानी कि यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, नौ पॉइंट लगाएंगे, आ, मेरे ख्याल से इसको ऐसे ही कर लें, आठ सौ पचास और ये उन्नीस, तो ये आपका हो गया सर चार, ये कितना हो जाएगा सर आपका नब्बे। अब नब्बे में अपन क्या कर सकते हैं सर, नब्बे में अपन जाएंगे अगर आ, पाँच जा नहीं सकते तो चार ही जाएंगे, है ना, चार ही जाएंगे, तो मतलब ये फोर्टी फोर पॉइंट समथिंग होगा, फोर्टी फोर पॉइंट समथिंग होगा, यानी कि ये हमारा ई ऑप्शन होगा। ये हमारा क्या होगा, ई ऑप्शन होगा। क्या किया मैंने, देखो सबसे पहले मैंने टोटल निकाल लिया, डिफरेंस निकाल लिया, फिर मैंने एक एक जीरो कैंसिल कर दिया, पाँच से कैंसिल कर दिया, फिर मैंने इसको लिख दिया आठ सौ पचास अपॉन उन्नीस, उन्नीस इंटू चार जो होता है वो सेवेंटी सिक्स होता है, तो सेवेंटी सिक्स इसमें से जाएगा तो कितना बचेगा सर यहाँ पर नाइन बचेगा, तो नब्बे हो जाएगा। अब नब्बे को अगर हमें उन्नीस से काटना है, नब्बे को हमें उन्नीस से काटना है, तो उन्नीस इंटू चार करेंगे तो सेवेंटी सिक्स होगा, है ना। उन्नीस इंटू पाँच कर देंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव हो जाएगा, तो ऊपर चलेगा तो चार से ही करना पड़ेगा, यानी कि फोर्टी फोर तो होगा। तो फोर्टी फोर अगर होगा तो ये फोर्टी फोर नहीं है, फोर्टी फोर तो यही है। अब डेसिमल में अगर आंसर आ रहा है तो वो फोर्टी फोर पॉइंट समथिंग ही आएगा, तो आंसर क्या होगा सर, ई ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसको अप्रोच कर लिया, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अपन ने देखा ये वाला सवाल, आपसे क्या बोल रहा है कि if truck A covered the given distance at a at the average speed of 47.5 kilometer per hour, what was the time taken by it to cover the distance? तो आपसे टाइम पूछ रहा है, टाइम क्या होगा सर, डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाएगा, है ना, डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाएगा। तो ट्रक ए ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो तो ग्राफ से पता चल जाएगा, और जो उसकी स्पीड है वो कितनी है सर, 47.5 है, ठीक है सर। तो यहाँ से आपको जो टाइम निकलेगा वो किसमें निकलना चाहिए, आवर्स में निकलना चाहिए। तो हमने देखा भैया हमें ट्रक ए पे कॉन्सेंट्रेट करना है, ट्रक ए पे हम गए, ट्रक ए ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया सर, 475, यानी कि ये जो डिस्टेंस है ये 475 आ जाएगा, ठीक है ना। ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा सर, 475 आ जाएगा। तो सॉल्व करने पे कितना आएगा सर, 10 आएगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन में यहाँ पर क्या दिया सर, 10 दिया, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल, सरल, आसान, ईजी। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल पे चर्चा करते हैं। अब आपके पास में ये सवाल आ गया, आपके पास में ये सवाल आ गया, आपसे क्या पूछ रहा है कि if distance travelled by truck E is approximately the distance covered, the distance traveled by truck E is approximately what percentage of the total distance traveled by truck B and C together. तो ट्रक ई, ट्रक ई ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है और ट्रक बी और सी ने मिलकर जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है उसका परसेंटेज बताना है आपको कि ये इसका कितना परसेंटेज है, यही बताना है और अप्रोक्सीमेट आंसर निकालना है। क्या निकालना है, अप्रोक्सीमेट आंसर निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो, कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो। हम यहाँ पर आ गए, ई भैया कहाँ पर है, ई ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, 525, तो ये जो डिस्टेंस है ये 525 आ गया। अब ये बी और सी देख लेते हैं, बी और सी कितना है सर, 350, और ये हो गया आपका 550, पाँच तीन आठ नौ, तो ये हो जाएगा सर आपका 900 इंटू यहाँ पर 100 कर देंगे, तो यहाँ से ये दो ज़ीरो तो वैसे ही कैंसिल हो जाएगा, सॉल्व कर लेंगे तो नाइन सिक्स ज़ा तो नहीं कर सकते, तो नाइन फाइव ज़ा करेंगे, नाइन फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव हो जाएगा, तो कितना बचेगा सर यहाँ पर सात बचेगा, सेवेंटी फाइव, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू है ना, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, तो बचेगा कितना आपके पास में, तीन बचेगा, है ना। थ्री बाय नाइन कितना होता है, वन बाय थ्री, यानी कि fifty eight point three three, fifty eight point three three. तो फिफ्टी एट पॉइंट थ्री थ्री को अप्रॉक्सीमेट बोला है तो अपन क्या लगा देंगे, फिफ्टी एट लगा देंगे, ठीक है ना, फिफ्टी एट लगा देंगे, कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए आपको। तो इस पे आ गए तो फिफ्टी एट हमारा ये पहला ऑप्शन है, हमारा जो आंसर होगा वो कितना होगा सर, फिफ्टी एट होगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी है ना। ट्रक ई ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया था, 525, ट्रक बी और सी ने मिलकर कितना किया था, 900। हमें इसका परसेंटेज बताना था कि ई ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है वो बी और सी ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया है उसका कितना परसेंटेज है, ठीक है बेटा। और अप्रोक्सीमेट आंसर बताना था हमें।
आए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की बात करते हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है कि if the time taken by truck C to cover the given distance was eight hour, what was the average speed of the truck. तो एवरेज स्पीड निकालने के लिए आपको टोटल डिस्टेंस पता होना चाहिए, टाइम आपको दिया हुआ है, ठीक है ना। तो स्पीड क्या होता है सर आपका, एवरेज स्पीड आपको निकालना है, ठीक है। तो स्पीड क्या होगा सर आपका, एवरेज स्पीड क्या होगा सर आपका, वो होगा sir total distance upon time. Time कितना दिया सर आपको, एट आवर दिया, तो टोटल डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। किस पे कॉन्सेंट्रेट करना है, सी पर करना है। तो हमने गए ग्राफ पर और ग्राफ पे देखा सी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया सर, सी ने डिस्टेंस ट्रेवल किया 550, तो ये 550 हो जाएगा, ठीक है ना। ये कितना हो जाएगा सर आपका, 550 हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करना है, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन में क्या दिया है, ऑप्शन में क्या दिया है, ऑप्शन में आपके पास में डेसिमल में है आंसर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है। तो हमने बोला सर एट सेवन ज़ा तो नहीं कर सकते, तो एट सिक्स ज़ा करेंगे, ठीक है ना, एट सिक्स ज़ा करेंगे, तो ये फाइव वाला पार्ट तो वैसे ही चला जाएगा, ठीक है सर। अब हमको देखना है कि यहाँ पर पाँच आएगा कि आठ आएगा, बस इतना देख लो। मैंने कहा एट सिक्स ज़ा कितना हो गया सर आपका, फोर्टी एट हो गया। एट सिक्स ज़ा कितना हो गया, फोर्टी एट हो गया। तो फोर्टी एट इसमें से जाएगा तो कितना बचेगा सर, सात, सेवेंटी हो जाएगा। तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर होगा, एट एट सिक्सटी फोर होगा, तो सिक्सटी फाइव कैसे होगा, ये भी चला गया, ठीक है ना, ये भी चला गया। तो आंसर कितना होगा सर, sixty eight point seven five, ठीक है ना, sixty eight point seven five, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप थोड़ा सा अपना टाइम बचा सकते हो थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। नेक्स्ट सवाल पर आते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं, ये यहाँ से हटाते हैं, ये यहाँ से हटाते हैं। अब यहाँ पर आपसे क्या बोल रहा है कि भैया आपके पास में टू ब्रॉड बैंड है, है ना, टू ब्रॉड बैंड है, उसका नाम ए और बी दिया गया, उसका नाम क्या दिया गया, ए और बी दिया गया। कैसे यहाँ पर दिख रहा है, पाँच सिटीज हैं P Q R S T, ठीक है, और नंबर ऑफ यूजर्स जो हैं वो यहाँ पर दिए गए, है ना, नंबर ऑफ यूजर्स आपको यहाँ पर दिए गए। तो पाँच सिटी कौन सी है sir, P Q R S T, ठीक है, उसमें ए और बी दो ब्रॉडबैंड है, है ना, फॉर एग्जाम्पल एयरटेल हो गया, रिलायंस हो गया, है ना, ऐसा कुछ हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पर नंबर ऑफ यूजर्स दिए गए कि किसके कितने यूजर्स हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दी गई है, है ना। Study the following graph carefully and answer the question that follows. Number of users of two broadband services A and B across five cities P Q R S and T, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल कैसे बन सकता है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो सवाल है ये आप खुद से करो, ये आप खुद से करो, और इसका जो आंसर है वो आप कमेंट बॉक्स में भेजो ईमानदारी से, ठीक है ना। अगर मैंने आपको जो कुछ भी अभी बताया है अगर वो आपसे बन रहा है तो ये सवाल आपके लिए मैंने प्रैक्टिस के लिए दे दिया। इसका आंसर निकाल के आपको कमेंट बॉक्स में एक ही बार में वन का आंसर क्या है, टू का आंसर क्या है, थ्री का आंसर क्या है, फोर का आंसर क्या है, फाइव का आंसर क्या है, वो एक साथ भेजना, एक एक करके मत भेजना, एक बार सॉल्व करना, आराम से चेक कर लेना एक बार कि आप सही हो गलत हो। जब आप श्योर हो आप मैसेज टाइप कर देना कमेंट बॉक्स में, कर दोगे। अब सवाल देख लो, अब सवाल देख लो। सवाल क्या है भैया कि what is the total number of users of broadband B across all five cities together, यानी कि आपको आपको पाँचों सिटीज में ब्रॉडबैंड बी जो यूज कर रहे हैं उसका टोटल करके बताना है। बहुत ही आसान है, आराम से कर लोगे, आराम से कर लोगे, ठीक है। एक बार इसको देख लो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये 500, 600 है ना। अच्छा, ये इसके बीच में गैप कितना है सर, 100 का, यानी कि ये 550 होगा। ये कितना होगा सर, 550 होगा, यानी कि जो बीच वाला पॉइंट होगा वो 50 वाला होगा, 550, 450, 350 ऐसा होगा, ठीक है। तो ये सब आप कर लोगे आराम से, ठीक है सर, कर लोगे। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो ये जो सवाल है, ये जो सवाल है, ये आपका पहला सवाल है, ठीक है, ये आपको करना है, ठीक है सर। दूसरा सवाल क्या है sir, the number of users of brand A in city T is what percentage of the number of users of brand B in the city Q. तो आपको क्या करना है सर, ब्रांड ए का सिटी टी में देखो, तो सिटी टी में आप ब्रांड ए का देखोगे और सिटी क्यू में, सिटी क्यू में आप ब्रांड बी का देखोगे। आपसे क्या पूछा है, the number of users of brand A in city is what percentage, यानी कि इसका परसेंटेज बताना है आपको। तो ये आराम से कर लोगे, है ना, डेटा आपके पास में आराम से कर लोगे, ठीक है सर। तो ये हो जाएगा सर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की बात करते हैं। इसमें क्या बोला, what is the difference between the average number of users of brand A and B across all five cities together, यानी कि आपको ए का ऑल निकालना है, बी का ऑल निकालना है। कितनी सिटीज हैं sir, P Q R S T है ना, कितने सिटीज हैं, फाइव है कि फोर है, देख लो एक बार, फाइव है कि फोर है। मैंने कहा P Q R S T है ना, आपके पास में फाइव है। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा सर, इसको आपको इसको क्या करना पड़ेगा, फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये एवरेज आ जाएगा। और इसका क्या निकालना है सर, आपको डिफरेंस निकालना है। आपको क्या निकालना है सर, इसका डिफरेंस निकालना है, यही बोला है, है ना। What is the difference between average number of users of brand A and B across all five cities. तो ब्रांड ए के और ब्रांड बी के जो टोटल सिटीज में जो नंबर ऑफ यूजर्स हैं उसको निकाल के उसको पाँच से डिवाइड करोगे तो एवरेज आ जाएगा दोनों का, दोनों का डिफरेंस निकालना। अब जो भी बड़ा हो जो भी छोटा हो उसका डिफरेंस आप निकाल सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसी तरह से ये 19 वाला सवाल है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, what is the difference between the total number of users of brand A and B together in city R and the total number of users of brand A and B together in city P. तो डिफरेंस बताना है आपको, ब्रांड ए में कहाँ देखना है आपको, total number of users of brand A and B together in city R, ठीक है। तो ए और बी इन सिटी आर देखना है आपको, और फिर बोला total number of users of brand A and B together in city P. तो यहाँ पर आपको देखना है ए और बी का पी में, तो सिटी आर और सिटी पी में ए और बी के कितने नंबर ऑफ यूजर्स हैं उसका डिफरेंस बताना है आपको। आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, चार्ट आपके पास में है, ग्राफ आपके पास में है। आगे बढ़ते हैं, इसको देखते हैं। यहाँ पर क्या बोला, what is the respective ratio of the number of users of brand A in city P to number of users of brand in city S, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या बोल रहा है, what is the respective ratio of the number of users of brand A in city P to the number of users of brand, यहाँ पर अपना बी लिख लो, बी इन सिटी एस, ठीक है, बी इन सिटी एस, ठीक है।
शहर पी में ब्रांड ए के संख्या का शहर एस में ब्रांड के उपयोग, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर ये भी हो सकता है, यहाँ पर ये भी हो सकता है कि ये सेम सेम ही ब्रांड हो, सेम ही ब्रांड हो, तो एक बार ऑप्शन से एक बार आप वेरीफाई करवा लेना कि हो सकता है सेम ही ब्रांड हो, यहाँ पर बस पी और एस में आपसे पूछ रहा है, ठीक है। और अगर आपका आंसर मैच नहीं हो तो आप समझ जाना कि फिर यहाँ पर ब्रांड भी होगा, ठीक है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आज का सेशन यहीं पर हम ख़त्म करते हैं, ठीक है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी जो कि मैं हमेशा आपको देता हूं और हमेशा देता रहूंगा आगे भी, है ना, कि अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स से रिलेट करते हो, बिलोंग करते हो, आप, आपके भाई बहन, आपके दोस्त, है ना, आपके कलीग, आपके कज़न, है ना, रिलेटिव में कोई हो, रिलेशन में कोई हो, है ना, बहुत सारे रिलेशन होते हैं इस एज में आपके, ठीक है, तो कोई भी हो तो आप उनको ये बारे में बता सकते हो इसके बारे में कि भैया आप में आप में से कोई भी बच्चा अगर इनमें से किसी भी कोर्स से बिलोंग करता है तो वो मैग्नेट ब्रेन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से अपनी तैयारी आराम से बहुत अच्छे से कर सकता है। हम आपको डेली बेसिस पे वीडियो प्रोवाइड करते हैं, है ना, छोटे छोटे चंक्स में वीडियो प्रोवाइड करते हैं। हर एक वीडियो में हम पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं, पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, और उससे होता क्या है कि आपका कॉन्सेंट्रेशन, आपका फोकस सिर्फ एक चीज़ पर रहता है और आप डेली कुछ ना कुछ सीखते हो, है ना, डेली कुछ ना कुछ सीखते हो, कुछ ना कुछ अपग्रेडेशन आपके अंदर होता है, आपके नॉलेज में होता है, ठीक है। तो अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स से बिलोंग करते हैं तो आप या आपके दोस्त सबको ये चीज़ बताइए, आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कनेक्ट कर पाएँ और उनको हेल्प कर पाएँ, ठीक है। और ये सारी चीज़ें कहाँ मिलेंगी सर? आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलेंगी। सबका एक डेडिकेटेड यूट्यूब चैनल बनाया है, ठीक है। आप मेन चैनल पे जाएंगे, वहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ से भी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। साथ ही साथ में ये सारा जो कंटेंट आपको दिया जाता है वो हंड्रेड परसेंट फ्री है। इसके लिए आपसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जा सक किया जाता है, ना तो आपको बोला जाता है कि सब्सक्रिप्शन कर लो, सिर्फ आपको सब्सक्राइब करना है चैनल को, ठीक है। उसके लिए भी आपको कुछ पे नहीं करना है, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो ये इन्फॉर्मेशन आप बाकी आगे तक पहुंचाएंगे, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि आपको सेशन समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा, ठीक है। और आपका जो 40 डेज़ का क्रैश कोर्स है ये अभी आगे चलेगा। अभी हम आगे मॉक टेस्ट जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ मॉक टेस्ट हम बिल्कुल रिलेवेंट और बिल्कुल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट सवाल होने चाहिए या सवाल जो आ सकते हैं, बन सकते हैं, उन सवालों को हम डिस्कस करने वाले हैं उस मॉक टेस्ट में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अपना ख्याल रखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करो, ठीक है, शेयर करो। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ख्याल रखो। Thank you.